नमस्कार, आप देख रहे हैं The Newz Radar और हम आपको बताने जा रहे हैं आज की Himachal Pradesh की बड़ी खबरें। आज की पहली खबर की बात की जाए तो मंडी से बीजेपी एमपी कंगना रनौत ने कृषि कानूनों से संबंधित अपनी टिप्पणी को लेकर माफी मांग ली है। दरअसल कंगना किसानों को लेकर अपनी टिप्पणी को लेकर काफी आलोचनाओं का सामना कर रही थी। भाजपा सांसद को ये बात याद रखनी होगी कि अब वो एक कलाकार नहीं बल्कि भारतीय जनता पार्टी की कार्यकर्ता हैं और उनके ओपिनियंस अपने नहीं होने चाहिए बल्कि पार्टी का स्टैंड होने चाहिए। दूसरी खबर की ओर बढ़ते हैं। नैना देवी के बहल गांव में हुआ गोलीकांड। नैना देवी में सैंतीस वर्षीय युवक पर गोलीकांड में तीन गोलियां चलाई गई। हमले को अंजाम देने वाले पांच संदिग्धों में से चार की पहचान हो चुकी है, जबकि एक अन्य व्यक्ति की पहचान की जा रही है। घायल राजेश कुमार का पीजीआई चंडीगढ़ में इलाज जारी है। अगली खबर की ओर बढ़ें तो संजौली मस्जिद विवाद में अब एआईएमआईएम नेता की एंट्री। एआईएमआईएम के दिल्ली अध्यक्ष डॉक्टर शोएब जमई ने संजौली मस्जिद का एक वीडियो अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर पोस्ट किया और कहा कि शिमला की संजौली मस्जिद के आसपास जितनी भी बिल्डिंग्स हैं सबका अवैध निर्माण हुआ है। उन्होंने कहा कि वे Himachal हाई कोर्ट में पीआईएल करेंगे ताकि सभी अवैध निर्माण पर बुलडोजर चलाने का ऑर्डर जारी हो। वहीं दूसरी ओर संजौली मस्जिद के इमाम मोहम्मद शहजाद ने कहा कि वे इन नेता के बयान का खंडन करते हैं। स्थानीय समुदाय अपने पहले लिए गए फैसले पर कायम है। अगली खबर की बात करें तो हो जाइए तैयार, अब आपको मिलेगा रोजगार। श्रम एवं रोजगार विभाग द्वारा उनतीस सितंबर को सिरमौर की तहसील कमरऊ की राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला कफोटा में रोजगार मेले का आयोजन होगा। सुबह नौ बजे से लेकर शाम चार बजे तक चलेगा रोजगार मेला। आज की आखिरी खबर में आइए जानते हैं Himachal Pradesh के मौसम का हाल। छब्बीस और सत्ताईस सितंबर को Himachal में बारिश का येलो अलर्ट जारी हुआ है। आज प्रदेश के अधिकांश क्षेत्रों में मौसम साफ रहा, हालांकि कुछ क्षेत्रों में हल्की बारिश हुई। लेकिन आपको बता दें, Himachal Pradesh में मंगलवार चौबीस सितंबर को गर्मी ने रिकॉर्ड तोड़ा है। धर्मशाला में छत्तीस साल बाद अधिकतम पारा बत्तीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड हुआ। चार साल बाद ऊना में भी अधिकतम तापमान अठतीस डिग्री दर्ज हुआ। शिमला में लगातार दूसरे दिन पारा अट्ठाईस और कांगड़ा में पैंतीस डिग्री रहा। मंगलवार को प्रदेश के सत्रह क्षेत्रों में अधिकतम तापमान तीस डिग्री से अधिक दर्ज हुआ।